जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। सो फ्रेंड्स, हमारे LSP LCA light compact aircraft Tejas M K one fighter रूस निर्मित Gryazev-Shipunov GSH-23 twin barrel 23 mm autocannon gun का टेस्ट शुरू करने के लिए नासिक पहुंच गया है। जी हां, रिपोर्ट के मुताबिक LSP-7 Tejas अगले साल की कुछ समय उड़ान परीक्षण के लिए मंजूरी मिलने से पहले जमीन परीक्षण और कैलिब्रेशन परीक्षण का एक नया दौर करेगा। HAL ने 2015 में Gun Trials के अंतिम दौर का अंजाम दिया था और इंडियन एयरफोर्स ने FOC छूट दी थी, जिसके कारण FOC Tejas ने 23 mm Autocannon Gun से लैस थी, लेकिन उन्हें संचालन करने के लिए मंजूरी नहीं दी गई थी क्योंकि सर्टिफिकेशन प्रमाणीकरण अभी भी लंबित था। जी हाँ, जिसे अब शुरू कर दिया गया है। जैसे पिछले रिपोर्ट में कहा गया था कि कार्यक्रम में अन्य प्राथमिकताओं के कारण 2015 में Gun Trials को निरस्त कर दिया गया था, जो कि बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण था। और एडीए एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी और इंडियन एयरफोर्स टीम ने प्रारंभिक अनुमान के कारण भी, जी हाँ, कि इसके लिए लगभग 2 साल की आवश्यकता होगी, जैसे परीक्षण द्वारा गन सर्टिफिकेशन पूरा करना और त्रुटि विधि आमतौर पर सभी लड़ाकू कार्यक्रमों में ऑन बोर्ड गन सर्टिफिकेशन से भी जुड़ी होती है। GSH-23 Autocannon Gun को मिग 21 और मिग 23 में भी शामिल किया गया था, किया गया है हमारे इंडियन एयरफोर्स में। और बड़ी बात यह है कि GSH-23 Autocannon Gun को हमारे OFB ordnance factory board के तरफ से लाइसेंस तौर पर डेवलप निर्माण किया जाता है। जी हाँ, जो कि हमारे भारत में ये एक विश्वसनीय वेपन सिस्टम है। जी हाँ।